हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में रेलगाड़ी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताने जा रहा हूं, जो इस प्रकार के प्रश्न बार-बार रेलवे ALP और टेक्नीशियन में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत ही मजा आने वाला। तो चलिए प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न है, दो रेलगाड़ियां एक दूसरे को विपरीत दिशा में 50 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 70 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। यदि उनकी लंबाई 150 मीटर तथा 100 मीटर हो तो उनको एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा। ध्यान समझिए, यहाँ पर टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बट्टा में स्पीड। स्पीड जो होगा वह अपेक्षित चाल होगा, ठीक है, और डिस्टेंस जो होता है दोनों रेलगाड़ी की लंबाइयों का योग होगा, ठीक है। देखिए अब ये अपेक्षित चाल कैसे होगा, जब दोनों रेलगाड़ी एक दूसरे के विपरीत में हो तो वहां पर चालों का क्या हो जाएगा, योग होगा, ठीक है। अब क्या बोले हैं कि डिस्टेंस में दोनों रेलगाड़ी की लंबाई का योग होगा, तो यहाँ पर देखिए 150 और 100 दोनों को जोड़ेंगे तो कितना, 250, ये मीटर में है तो मीटर में एम लिखेंगे। अपेक्षित चाल तो दोनों एक दूसरे का क्या है, विपरीत दिशा में चल रहा है, तो यहाँ पर चालों का योग होगा, तो 70 और 50 का जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा, 120। ये किलोमीटर प्रति घंटा है, किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए किलोमीटर प्रति घंटा को एक होता है किलोमीटर प्रति घंटा यूनिट और एक होता है मीटर प्रति सेकंड। किलोमीटर प्रति घंटा के लिए अठारह बट्टा पाँच और एक होता है पाँच बट्टा अठारह। देखिए ये बारह यूनिट हुआ और ये छोटा यूनिट हुआ। अगर बारह यूनिट से छोटा यूनिट बनाना है तो पाँच बट्टा अठारह से इसको गुना करना होगा। बारह यूनिट को छोटा यूनिट बनाना है तो पाँच बट्टा अठारह यानी छोटा यूनिट वाला से गुना कर देना है, तो पाँच बट्टा अठारह से इसको क्या करना है, गुना कर देना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड। देखिए मीटर से मीटर कट गया। अब यहाँ पर हल करेंगे, ठीक है, यहाँ पर हल करेंगे तो यह हो जाएगा दो सौ पचास बट्टा में एक सौ बीस गुने पाँच, और ये जो बट्टा में है तो अठारह ऊपर में जाएगा तो गुने अठारह। देखिए जीरो से जीरो कट गया, छः तीन अठारह, छः दूना बारह, ठीक है, पाँच एकन पाँच, पाँच पच्चीस, ये सेकेंड यहाँ पर हो जाएगा। तो पंद्रह बट्टा दो सेकेंड यानी पूर्णांक में तोड़ेंगे तो सात पूर्णांक एक बट्टा दो सेकेंड समय लगेगा। ये आपका डी नंबर। चलिए हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। 450 मीटर व 400 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां एक ही दिशा में क्रमशः 15 किलोमीटर प्रति घंटा एवं 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जा रही है। एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा। डिस्टेंस में दोनों रेलगाड़ी की लंबाई का योग होगा। तो देखिए एक है 450 और एक है एक है 450 और एक है 400, दोनों को जोड़ लेंगे तो कितना 850 मीटर, ये डिस्टेंस हो गया। और चाल, अपेक्षित चाल, तो यहाँ पर देखिए एक ही दिशा में दोनों रेलगाड़ी एक ही दिशा में जा रहा है, तो जब एक ही दिशा में जा रहा हो तो वहाँ पर चालों का अंतर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए 20 में से 15 घटा लीजिए तो कितना 5 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए किलोमीटर प्रति घंटा को अगर मीटर प्रति सेकंड बनाना है तो क्या बोले हैं, चाल को पाँच बट्टे अठारह से गुना कर दीजिए। तो यहाँ पर गुने पाँच बट्टे अठारह से गुना करेंगे तो ये मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, मीटर मीटर कट गया, ये अठारह इधर जाएगा, यानी 850 बट्टा में पाँच गुने पाँच और गुने अठारह ऊपर हो जाएगा और ये सेकंड हो जाएगा। देखिए पाँच से कटेगा, पाँच से सत्रह पंचे पचासी, एक जीरो, पाँच से पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, ये गुना कर देंगे तो अठारह चौक बहत्तर का दो हासिल सात, अठारह तिया चौवन और सात इकसठ, ये छः सौ बारह सेकेंड हो गया। कितना हो गया, छः सौ बारह सेकेंड। अब ध्यान से समझिए, अगर हम इसमें छः सौ अब प्लस बारह कर देते हैं और इसे साठ से हम भाग दे देंगे, ठीक है, तो ये मिनट हो जाएगा, सेकंड है तो देखिए ये जीरो जीरो कट गया, ये दस मरतबे कट गया, यानी दस मिनट बारह सेकंड लगेगा। कितना लगेगा, दस मिनट बारह सेकंड। ये आपका बी नंबर। चलिए हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही 130 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक पुल को 30 सेकंड में पार करती है, उस पुल की लंबाई क्या है? ध्यान समझिए, यहाँ पर टाइम बराबर डिस्टेंस बट्टा में स्पीड हो जाएगा। देखिए टाइम कितना लगा है, 30 सेकंड, तो यहाँ पर 30 सेकंड लिखेंगे। और डिस्टेंस, जब भी कोई वस्तु को रेलगाड़ी पार कर रहा है, अगर उस वस्तु की लंबाई हो तो उस वस्तु की लंबाई और रेलगाड़ी की लंबाई दोनों का योग होगा। तो देखिए पुल की लंबाई, यानी पुल को पार कर रहा है तो पुल में तो लंबाई होता है, तो पुल की लंबाई हम मान लेते हैं पी मान लेते हैं, और रेलगाड़ी की लंबाई कितना है 130, ये मीटर में है, ठीक है। और इसका चाल, रेलगाड़ी की चाल तो कितना 45 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए ये बड़ा यूनिट में किलोमीटर में है तो इसे छोटा यूनिट में बनाना है तो पाँच बट्टे अठारह से क्या करना है, गुणा कर दीजिए, तो ये मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए नौ से काटेंगे तो नौ दूना अठारह, नौ पंचे पैंतालीस, ठीक है, यहाँ पर पाँचे पच्चीस और इधर गुना हो जाएगा यानी तीस गुने पच्चीस बट्टा दो, ठीक है, ये मीटर मीटर कट जाएगा, ये सेकंड सेकंड कट जाएगा, तो पच्चीस तीस गुने पच्चीस बट्टा दो बराबर पी प्लस एक सौ तीस। देखिए दो से ये कट जाएगा, पंद्रह मरतबे, यहाँ पर समझिए पंद्रह पंचे पचहत्तर का पाँच हासिल सात, पंद्रह दूना तीस और सात सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर और एक सौ तीस प्लस में है उधर तो इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा एक सौ तीस बराबर पी। अब घटाइए, पाँच में से जीरो घटाएंगे तो पाँच, सात में से तीन घटाएंगे चार, तीन में से एक घटाएंगे तो दो, यानी पी बराबर कितना दो सौ पैंतालीस। पी क्या माने है, पुल की लंबाई, यही आपका आंसर होगा दो सौ पैंतालीस मीटर, ठीक है, ये आपका सी नंबर। चलिए हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दो रेलगाड़ियां एक दूसरे की ओर ए और बी स्टेशन से क्रमशः 50 किलोमीटर तथा 60 किलोमीटर की चाल से आ रही है। मिलने के समय दूसरी रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी से 120 किलोमीटर ज़्यादा दूरी तय करती है, तो दोनों स्टेशन के बीच की दूरी क्या होगी। ध्यान से समझिए, यहाँ पर मान लेते हैं ए स्टेशन और यहाँ पर बी स्टेशन, एक रेलगाड़ी इधर से चली और एक रेलगाड़ी इधर से चली, ठीक है। अब इस दोनों स्टेशन के बीच की दूरी मान लेते हैं डी। तो देखिए जब दोनों रेलगाड़ी एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही हो और उसके बीच की दूरी, ठीक है, ज्ञात हो या अज्ञात हो, तो कैसे हम मिलने का समय निकालते हैं। तो देखिए मिलने का समय होता है यानी टाइम बराबर हो जाएगा दोनों रेलगाड़ी के बीच की दूरी। तो मान लेते हैं यहाँ पर दोनों रेलगाड़ी के बीच की दूरी है डी और अपेक्षित चाल, तो यहाँ पर देखिए अपेक्षित चाल कैसे होगा। देखिए दोनों रेलगाड़ी एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, जब विपरीत दिशा में हो तो दोनों की चाल का योग कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक है 50 किलोमीटर प्रति घंटा और एक है 60 किलोमीटर प्रति घंटा, तो दोनों को जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा 50 और 60 110। ये हो गया मिलने का समय। अब ध्यान से समझिए क्या कर रहा है कि मिलने के समय दूसरी रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी से 120 किलोमीटर ज़्यादा दूरी तय करती है। मतलब ये जो दोनों रेलगाड़ी दूरी तय करती है वह दोनों का अंतर कितना है, 120 किलोमीटर का। यानी ये जितना दूरी तय किया और ये जितना दूरी तय किया, अगर दोनों को घटाएंगे दूरी तो 120 किलोमीटर अंतर आएगा। तो देखिए ये समय हो गया, अगर इधर से ये रेलगाड़ी चली है इतना समय में और इसका चाल देखिए डिस्टेंस बराबर हो जाएगा स्पीड इंटू टाइम, ठीक है। तो ये तो टाइम है और इधर से ये जो रेलगाड़ी चली होगी तो 50 किलोमीटर की चाल से है, तो अगर इसमें हम 50 किलोमीटर की चाल से हम गुना कर दें, ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक हो जाएगा डी बट्टे एक सौ दस गुने पचास, ठीक है, ये कट जाएगा तो ये हो जाएगा पाँच डी बट्टे ग्यारह। और दूसरी अगर इधर से चलता है ये, तो ये तो समय दोनों का नियत है, ठीक है, तो डी बट्टे एक सौ दस गुने साठ हो जाएगा, ये जीरो जीरो कट जाएगा, तो छः डी बट्टा में ग्यारह, ये हो गया दूरी। ये क्या हो गया, दूरी, यानी ये है चाल और ये समय, तो चाल गुने समय बराबर होता है दूरी, दोनों का दूरी निकल गया। अब इस दोनों को घटाएंगे तो 120 किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए छः डी बट्टा ग्यारह माइनस पाँच डी बट्टा ग्यारह बराबर हो जाएगा 120 किलोमीटर के बराबर, ठीक है। अब इसे हल कीजिए, तो हल करेंगे तो ये दोनों का लघुत्तम ग्यारह हो जाएगा। देखिए छः डी माइनस पाँच डी बराबर एक सौ बीस, छः डी में से पाँच डी घटाएंगे तो डी बराबर डी बट्टा ग्यारह बराबर एक सौ बीस, तो डी बराबर एक सौ बीस गुने ग्यारह, इस दोनों को गुना करेंगे तो देखिए बारह का बारह का दो हासिल एक, बारह का बारह और एक तेरह और एक जीरो है तो जीरो लगा दीजिए, यानी तेरह सौ बीस किलोमीटर यहाँ से यहाँ तक का दूरी हो जाएगा। यानी दो स्टेशन के बीच की दूरी कितना है, तेरह सौ बीस किलोमीटर। ये आपका सी नंबर। इसी प्रकार का ट्रिक पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।